Hello dear students और friends, welcome back to Rahul English Study. Now we discuss spellings and meaning today. Dear friends और डियर स्टूडेंट्स, आज हम मीनिंग डिस्कस करेंगे एंड Spellings डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम TGT/PGT exam के सिलेबस में है। और फ्रेंड्स, जो मैं बता रहा हूँ, ये Spellings पढ़ा रहा हूँ, इन्हीं Spellings को देख लें और ये ए टू जेड तक कराएंगे, पूरे पिछली वीडियो में करा चुके हैं, सिर्फ इनको दो तीन बार पढ़ लीजिए, बस रटिए मत। तो फ्रेंड्स, इनको याद कर लें, पढ़ लें दो तीन बार, Spellings क्लियर हो जाएगी। इसीलिए हमने हिंदी Spellings भी, इनकी हिंदी भी देते चल रहे हैं ताकि आपको याद हो जाए। तो फ्रेंड्स, समय को न वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें and support more more and more, अधिक से अधिक सपोर्ट करें फ्रेंड्स। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट वर्ड क्या है? कैजोल। कैजोल मीन्स क्या होता है? C A J O L E, cajole. Cajole means फुसलाना। ये किसी एग्ज़ाम में या TGT/PGT किसी एग्ज़ाम में आया है, फुसलाना। फुसलाना। ये अक्सर वही वाले क्वेश्चन दे रहे हैं फ्रेंड्स जो आपके एग्ज़ाम के लिए बेनिफिशियल है, इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट है कैरियर। कैरियर, कैरियर मीन्स क्या होता है? पेशा। के पेशा, एक कैरियर होता है वो वहन होता है, उसको आगे डिस्कस करें। Carrier, C A R double E R, carrier, carrier means पेशा। नेक्स्ट है cartridge. Cartridge, C A R T R I D G E, कारतूस, कारतूस। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कथारसिस। कथारसिस क्या होता है? भाव विवेचन। भाव विवेचन, कथारसिस। नेक्स्ट है भाव विवेचन। नेक्स्ट है सीलिंग। सीलिंग क्या है? छत के नीचे, यानी छत या ऊंचाई ले लेते हैं। नेक्स्ट है centrifugal. Centrifugal, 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 C E N T R I F U G A L, centrifugal यानी अपकेंद्री। क्या होता है? अपकेंद्री, अपकेंद्री, अपकेंद्री।
या इसको सेंट्री या कैंट कैंट्रापसारी बोलते हैं, कैंट्रापसारी, कैंट्रापसारी भी बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है चांसलर। चांसलर फ्रेंड्स आपको मालूम होगा कुलपति, कुलपति, कुलपत, chancellor, C H A N C E double L O R. और यहाँ मिस्टेक हो सकती है तो इस इसीलिए ये स्पेलिंग एक एक स्पेलिंग भी बोलते चले जा रहे हैं। Chronic, chronic, C H R O N I C, तो क्रॉनिक मीन्स होता है चिरकालिक या दीर्घकालिक, सॉरी दीर्घकालिक, दीर्घकालिक, दीर्घकालिक किसको कहते हैं? पुराना, कोई पुराना हो। नेक्स्ट वर्ड है clairvoyance, clairvoyance, C L A I R V O Y A N C, clairvoyance, इसको बोलते हैं अतीन्द्रिय, अतीन्द्र, अतीन, अतीन, अतीन्द्रिय, अतीन्द्रिय दृष्टि, अतीन्द्रिय दृष्टि। नेक्स्ट क्या है? कोलैबोरेटर। कोलैबोरेटर किसको कहते हैं फ्रेंड्स? सहयोगी, कोलैबोरेटर सहयोगी। ये फ्रेंड्स याद करने के लिए, ताकि आपको ये वर्ड याद हो जाए, इसीलिए इनकी हिंदी भी देते चल रहे हैं ताकि आपको इनको कोरिलेट करके पढ़ सकें। सहयोगी। नेक्स्ट है कोलोक्वेल। कोलोक्वेल यानी वार्तालाप, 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 या इसको ये कहिए बोलचाल संबंधी, या बोलचाल संबंधी, बोलचाल, बोलचाल संबंधी, बोलचाल संबंधी। नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट वर्ड है कोमेमो या कमेमोरेट, कमेमोरेट यानी श्रद्धांजलि देना, श्रद्धांजलि देना, श्रद्धांजलि, श्रद्धांजलि देना। नेक्स्ट वर्ड है श्रद्धांजलि देना। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स या उत्सव मनाना, श्रद्धांजलि देना, श्रद्धांजलि देना, सॉरी। अब ये कमिटमेंट, कमिटमेंट यहाँ डबल एम है, ये डबल एम इन्हीं में कंफ्यूज करके पूछ दी जाती है स्पेलिंग, या ए, इसमें वोवेल में फेरबदल कर दिया जाए या फिर कॉन्सोनेंट में फेरबदल करके पूछ देते हैं स्पेलिंग। तो कमिटमेंट, कमिटमेंट क्या होता है? जिम्मेदारी, जिम्मेदारी, जिम्मेदारी। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स कम्यूटेटिव, यानी विनिमेय। क्या होता है? विनिमेय, विनिमेय, विनिमेय इकोनॉमिक्स से संबंधित वर्ड है। नेक्स्ट है कंपंक्चुअस, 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 इसको टी आई ओ यू एस है, कंपंक्चुअस, कंपंक्चुअस क्या होता है? खेदपूर्ण, खेदपूर्ण, खेदपूर्ण यानी व्यथित, खेदपूर्ण। कंसीट, नेक्स्ट वर्ड क्या है फ्रेंड्स? कंसीट, कंसीट कहते हैं घमंड, कंसीट घमंड। अब यहाँ सी के बाद ई आई आया है, उसमें रूलिंग में बताया है, इसको देख लेना। नेक्स्ट वर्ड कंटेम्प्टिबल, कंटेम्प्टिबल क्या है? घृणा योग या घृणित, घृणित यानी घृणा योग, घृणित। नेक्स्ट है कंट्राइट, कंट्राइट पश्चातापी, कंट्राइट पश्चातापी, पश्चातापी। नेक्स्ट वर्ड है कन्वेनियंट, कन्वेनियंट यानी उचित, उचित या सुविधाजनक, उचित, उचित लिखे दे रहे हैं, उचित या सुविधाजनक, या सुविधाजनक, सुविधाजनक। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स कैंसिल्ड। नेक्स्ट वर्ड क्या है? कैंसिल्ड। कैंसिल्ड मीन्स क्या होता है? छुटकारा पाना, सॉरी रद्द करना, रद्द करना, रद्द, रद्द करना या कैंसिल कर दिया, इस कंफर्म हो गई सबको। कैरियर, और उधर था उधर क्या था फ्रेंड्स, उधर आर डबल ई आर था, यहाँ डबल आर आई ई आर है। तो करिए ये बहुत याद रखना फ्रेंड्स। तो कैरियर, कैरियर मीन्स क्या होता है? संवाहक या वाहक, वाहक कैरियर। नेक्स्ट वर्ड है कैटलॉगर, कैटलॉगर। तो कैटलॉगर मीन्स सूची पत्र बनाने वाला, सूची पत्र या सूची पत्र बनाने वाला, बनाने वाला। नेक्स्ट है कॉल्ड्रॉन, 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 कॉल्ड्रॉन क्या होता है? कढ़ाई या कढ़ा होता है, कढ़ा। नेक्स्ट है कढ़ा। नेक्स्ट है सेलिबेस, सेलिबेसी, सॉरी सेलिबेसी। सी के बाद ई आए तो सी को सा पढ़ें, सा पढ़ेंगे। सेली, सेलिबेसी, कुंवारापन, कुंवारा, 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 वाह वाह है यहाँ, कुंवारापन, कुंवारापन या ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य। नेक्स्ट है शैपिन, तो इसको चैम्पेंजनी, चैम चैम्पैगनी भी पढ़ सकते हैं स्पेलिंग याद करने के हिसाब से। वैसे इसको सैपन पढ़ेंगे, मीन्स होता है शैपन या चैम्पेंजी, चैम्पैंगनी, चैम्पैगनी भी पढ़ सकते हैं या सैपन पढ़िए इसको। तो इसका मीन्स सैपन होता है। नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट वर्ड कॉबिनिज्म, कॉबिनिज्म या इसको पढ़िए सी एच ए यू यानी चौविनिज्म भी पढ़ सकते हैं, चौविनिज्म या कॉबिनिज्म यानी अंध देशभक्त, अंध देशभक्त, अंध देशभक्त, कॉबिनिज्म। नेक्स्ट है सिगरेट, सिगरेट वही सिगरेट, बीड़ी सिगरेट वाली बीड़ी कह कहिएगा इसको, सिग, सिगारेट, डबल टी यहाँ इस पे इसमें कंफ्यूज होते हैं, सिगारेट, सिगरेट। नेक्स्ट वर्ड है क्लैंडिस्टिन, क्लैंडिस्टिन, क्लैंडेस्टिन, क्लैंडेस्टाइन भी पढ़ सकते हैं इसको, क्लैंडेस्टाइन या क्लैंडेस्टिन, यानी इसका मतलब होता है गुप्त या छुपा हुआ, गुप्त या छुपा हुआ। कॉलिशन, कॉलिशन मीन्स होता है संघर्ष। याद कर लेना फ्रेंड्स, ये वही दे रहे हैं जो बुक से संबंधित है, एस के अरोरा की बुक से है। कॉलम, कॉलम क्या है? टुकड़ी, टुकड़ी। कॉलम या स्तंभ होता है जो पृष्ठों का, किताबों का जो कॉलम होता है, कॉपियों में कॉलम बनाया या किसी टेबल का कॉलम बनाया जाता है, उसको कॉलम कॉलम ने लिखा जाता है, कॉलम पढ़ते हैं, कॉलम ने लिखा जाता है, ठीक है। कमिश्नर, कमीशन, और भी वर्ड होते हैं कमीशन, कमिश्नर, तो कमिश्नर होता है आयुक्त, आयुक्त, कमिश्नर। नेक्स्ट वर्ड है commission, committee, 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 double M I double T double E, ये वर्ड आ सकता है और इम्पोर्टेंट वर्ड है ये कमिटी। इसी प्रकार से कमिश्नर, इस तरह के वर्ड पूछे जाते हैं। कमिटी यानी आयोग, आयोग कहिएगा या समिति कहिएगा, समिति। कंपटीशन, कंपटीशन प्रतिस्पर्धा यानी प्रतियोगिता, प्रतियोगिता, सबको कंफर्म होगा। नेक्स्ट कंसीट, कंसीट क्या है? मान लेना, मान लेना। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट वर्ड है कन्नोइसियर, कन्नोइस्योर। तो इसको इस प्रकार से इसको Spellings है C O N N C O double N O I double S E U R, इसको कंफर्म कर लें। ये ये वर्ड इम्पोर्टेंट है। परीक्षक क्या होता है? परीक्षक या पारखी। नेक्स्ट वर्ड है कॉन्टिन्यूअस, ये तो पता होगा सबको, लगातार, लगातार, कॉन्टिन्यूअस, लगातार। नेक्स्ट वर्ड है कंट्रीवेंस, कॉन्ट्रीवेंस, कॉन्ट्रीवेंस मीन्स मशीन, मशीन या यंत्र। नेक्स्ट वर्ड है करस्पॉन्डेंस, पत्राचार, पत्राचार, कॉरेस्पॉन्डेंस याद रहेगा फ्रेंड्स, इसको ज़्यादा याद करिए। कैनोइसियर, कनेसियोर पढ़ेंगे। Next word corroborate, carbo corroborate, corroborate means पुष्ट करना, पुष्टि करना, कॉर्बोरेट पुष्टि करना, कॉर्बोरेट पुष्टि करना करना। करिकुलम सबको पता होगा, पाठ्यक्रम क्या होता है, पाठ्यक्रम। नेक्स्ट वर्ड है, ये पाठ्यक्रम है। साइनोस्योर, साइनोस्योर माने आकर्षण बिंदु, आकर्षण बिंदु, साइनोस्योर। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या है ये, ये वर्ड है क्रिटेरियन, क्रिटेरियन कसौटी, क्या होता है, कसौटी, क्रिटेरियन कसौटी। नेक्स्ट वर्ड है साइक्लोट्रॉन, साइक्लोट्रॉन मीन्स कणत्वरक, कणत्वरक। नेक्स्ट वर्ड डेबिलिटी, डेबिलिटी क्या है फ्रेंड्स, डेबिलिटी कमजोरी, कमजोरी। नेक्स्ट वर्ड है डिसीव, डी के बाद सी ई आई, तो सी के बाद हमेशा वो वही वाला रूलिंग जो हमने बताया Spelling वाले में, सी के बाद ई आई आता है तो ये Spellings इस तरह की होती है, सी के बाद ई आई अवश्य आता है। तो डेसीव, उसकी कुछ एक्सेप्शन भी याद रखना। धोखा देना, ऐसी में धोखा देना, धोखा, धोखा देना। नेक्स्ट वर्ड है डेफिशिएंसी, डेफिशिएंसी, और डेफिशिएंसी मीन्स क्या होता है, दोष, दोष या कमी, डेफिशिएंसी याद रखेंगे इस वर्ड को भी और इसको भी। नेक्स्ट वर्ड, वर्ड है डेलीरियम, डेलीरियम, डेलीरियम उन्माद को बोलते हैं उन्माद।
उन्माद मतलब विक्षिप्तता, उन्माद। नेक्स्ट है डेनुमेंट। डेनुमेंट मीन्स समाप्ति या निंदा, निंदा, डेनुमेंट निंदा या समाप्ति भी होता है। नेक्स्ट डेनुमेंट निंदा। नेक्स्ट है डेरिलिक्शन। डेरिलिक्शन लापरवाही, डेरिलिक्शन लापरवाही, लापरवाही, डेली डेरिलिक्शन। नेक्स्ट है डेजर्ट। डेजर्ट होता है रेगिस्तान, डेजर्ट रेगिस्तान। और डेट्रियोरेट, डेट्रियो, डेट्रियोरेट, डेट्रियोरेट मीन्स क्या होता है? Spelling देख लें इसकी। डेट्रियोरेट मीन्स होता है बिगाड़ना, बिगाड़ना, बिगाड़ना। नेक्स्ट है, नेक्स्ट वर्ड है डायलॉग। और डायलॉग क्या होता है? संवाद। डायलॉग संवाद, यानी संवाद, संवाद या विचार। नेक्स्ट वर्ड है डिलेमा। डिलेमा, डिलेमा होता है दुविधा, दुविधा। Dilemma D I L E double M A, यहाँ कंफ्यूज कर देते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है डिसेब, डिसर्निबल या हाँ डिसर्निबल, डिसर्नेबल, डिसर्निबल। तो डिसर्निबल मीन्स क्या होता है? समझने योग, समझने योग, समझने योग। Discernible, D E S C E R I sorry D E S C E R N I B L E, nibble, nibble पढ़िएगा, N I B L E, discernible means समझने योग। क्या होता है? समझने योग। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड डिस्पैरिस। डिस्पैरिस यानी अपेक्षा करना। डिस्पैरिस मीन्स अपेक्षा करना, उपेक्षा करना, उपेक्षा, उपेक्षा करना। नेक्स्ट वर्ड उपेक्षा करना, डिस्पैरिस। नेक्स्ट वर्ड है डिब्यूट, क्या है नेक्स्ट वर्ड? डिब्यूट, डिब्यूट या डिबट पढ़ेंगे। डिब्यूट मीन्स पेश करना, यानी पेश करना, पेश करना या प्रारंभ। नेक्स्ट है डिसीजन। डिसीजन तो निर्णय होता है, सबको पता है निर्णय, डिसीजन। नेक्स्ट पूछ देते हैं Spellings, याद रखें कभी-कभी सरल भी कठिन हो जाती है क्योंकि जल्दी में वहाँ एग्ज़ाम हॉल में कुछ का कुछ हो जाता है। तो डिसीजन याद रखें, D E C I S I O N, same लिखी होती है और कंफ्यूज हो जाते हैं Spellings में। नेक्स्ट वर्ड है डेली, डेलिनक्वेंट। डेलिनक्वेंट Spellings की दृष्टि याद करें, delinquent, Q U E N T, delinquent spelling delinquent क्या होता है? डेलिनक्वेंट अपराधी, अपराधी क्या होता है? अपराधी या दोषी, एक ही बात है, दोषी, अपराधी या दोषी। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं डैमेज, डैमिक, डैमेज, डैमेज, डेमिगोग, डेमिगोग, डेमिगोग या डेमिजोग भी पढ़ सकते हैं इसको, डेमिजोग। डेमिगोग मीन्स क्या होता है? दलपत या जन समुदाय, जन समुदाय, जन समुदाय यानी समुदाय पढ़ेंगे इसको, जन समुदाय। नेक्स्ट है डिरेलिक्ट, डेरेलिक्ट यानी परित्यक्त, डिरेलिक्ट परित्यक्त यानी आवारा व्यक्ति, आवारा व्यक्ति, आवारा व्यक्ति, आवारा व्यक्ति, डेरेलिक्ट। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड है डिसेंडेंट। डिसेंडेंट होता है वंशज, वंशज क्या होता है फ्रेंड्स? वंशज, डिसेंडेंट वंशज। नेक्स्ट वर्ड है वंशज या संतान। नेक्स्ट वर्ड है संतान भी कह सकते हैं इसको, संतान या वंशज की बात है, डिसेंडेंट। नेक्स्ट है डिजर्ट, डिसेर्ट। अब इसको देखो यहाँ डेसर्ट, डेसर्ट, नीचे डिसर्ट, अब यहाँ इसको भी डिजर्ट पढ़ेंगे और D E S C E R T उसको भी पढ़ेंगे, तो क्या होगा? डिसर्ट। और रेगिस्तान यहाँ होता है भोजो भोजनोपरांत, भोजनोपरांत, भोजनोपरांत। यहाँ क्या है? डायग्नोसिस, डायग्नोसिस, डायग डायग्नो डाया डायग्नोसिस यानी डायग्नोसिस मीन्स होता है निदान, निदान या लक्षण, एक ही बात है डायग्नोसिस। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है फ्रेंड्स डिकोटोमी। क्या है फ्रेंड्स? डिकोटोमी या डिचोटोमी, इस तरह की याद रखिए। डिकोटोमी द्विभाजन, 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 डिकोटोमी द्विभाजन। नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट है डिसअपियर। क्या है फ्रेंड्स? डिसअपियर यानी अदृश्य होना, ये सबको पता होगा, अदृश्य होना यानी दिखाई ना पड़ना, अदृश्य होना। नेक्स्ट है disinfect, disinfect, disinfect means, disinfect fact means क्या होता है? रोगाणु, रोगाणुओं से मुक्त करना। डिसइनफेक्ट मीन्स क्या होता है? रोगाणुओं से, यानी रोगाणुओं से मुक्त करना, मुक्त करना, रोगाणुओं से मुक्त करना। नेक्स्ट है फ्रेंड्स डॉर्मेंट। डॉर्मेंट मीन्स प्रसुप्त यानी सुस्त, सुस्त हो या प्रसुप्त, एक ही बात है, प्रसुप्त। तो फ्रेंड्स ये वर्ड से सी और डी से वर्ड थे और इनको बार बार पढ़ लो, करीब दो तीन बार पढ़ लें, इनको रटना नहीं है, रटो मत, और इनको दो तीन बार पढ़ लेंगे आप तो हंड्रेड परसेंट फ्रेंड्स आपको याद हो जाएंगे। ये बार बार इनको रिवीजन मारिएगा, इस वीडियो को बार बार रिवीजन मारें तो इससे जो है आपको याद हो जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और थैंक्स प्लीज़ फ्रेंड्स अधिक से अधिक सपोर्ट करें। Thanks for watching the video और हमारे इस चैनल पर आपका हमेशा स्वागत है और हमेशा ऐसे ही स्वागत रहेगा। तो thanks for watching the video. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।